इंटक जिलाध्यक्च रविंद्र सावंत ने प्रंट लाइन कर्मियों के लिए मांगा न्याय समान काम समान वेतन के लिए मनपा आयुक्त ने दिलाया भरोसा इंटक के नविंबई जिलाध्यक्च रविंद्र सावंत ने आज मेडिकल और आरोग्य कर्मियों के लिए समान काम समान वेतन का मुद्दा उठाते हुए आयुक्त अभिजीत बांगर से मुलाकात की और कॉंट्राक्ट कर्मचारियों के लिए न्याय देने की मांग की रविंद्र सावंत ने कहा कि कॉंट्रेक्ट पद्धती पर काम करने वाले आरोग्य कर्मी भी स्थाई कर्मियों की तरह जोखिम लेकर ड्यूटी निभा रहे हैं ऐसे में फ्रंट लाइन वरकर्स को भी समान वेतन और सुविधाय मिलनी चाहिए उन्होंने विश्वास जता पाया कि आयोक तो उनकी मांग पर सकारात्मक फैसला जरूर करेंगे देने चाहिए इसके लिए आज निवेधन आयक को दिया है और दूसरी बात है जो हमारे डॉक्तर और जो भी आरोग्य विपाग में डॉक्तर है वो अच्छे काम कर रहे है आज नवयूम्भाई महापाली का जो डेट आप आप देखा रहेगा जा देट का अकड़ा कम आते अगर कोई राजनीती के दारे में खीचके अगर उनका कोई योद्धा पुरसकर कोई दे रहा है तो हम उसका वो जो भी बाटियों उनका हम निशेद करते हैं क्योंकि जो 24 गंटा डॉक्टर हमारे काम कर रहे हैं और डॉक्टर को आज के कोवीड में अगर आप आइसा यह में उद्धा पुरसकर देना यह उचित नहीं है कमिशनर साब ने पिछले बार भी आशोषन दिया था यह बार भी आशोषन दिया है कि जो ठोक मांदर में काम करने वाले जो अभी यहां पे कामगार है जो कोड़ में काम कर रहे हैं उनकी जो पगार की तफाउद है दूर करने के लिए हमने आयुकत को निविदन दिया है और उन्हें ने कहा है कि ये पगार की तफाउद दूर की जाएगी बतादा कि नविबई मनपा में हजारों आरोग ये कर्मी ठेका या दैनिक वेतन परकारे रत हैं हलांकि उन्हें तमाम सुविधायन नहीं मिलती हैं जो स्थाई करमचारियों को मिलती हैं मनपा आयुक्त अभिजीत बांगर भी इंटक जिलाद्यक्च रविद्शावंत की मांग को सकारात्मक मानते हैं उन्होंने स्विकार किया कि प्रंट लाइन वरकरों को समान काम समान वेतन सुविधायन मिलनी ही चाहिए आयुक्त ने कहा कि कुछ मामलों में जल्द ही निरन ले लिए जाएंगे काडर में नहीं होता है उनको प्रमोशन ना होनी की बज़े से इडवांस इंक्रिमेंट देनी का प्रावधान गवर्मेंट जी आर्मी होता है तो वो जिन लोगों को नहीं मिला है उनको वो दिया जाए इसके अलावा हम देख रहे हैं कि COVID में बहुत सारे अधिकारी करमचा बहुत अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन उनका motivation बनाए रखने के लिए उनके जो establishment related matters होते हैं वो बहुत priority पे उनका हल ढूनना important है तो वो सारे मुद्दे जो इन्होंने आज करमचारियों ने यहाँ पे मेरे सामने साधर की है उनमे positively उसका हल जल से जल निकले और जो भी decision हमें वो एक defined time limit के भीतर वो decision लिया आ जाए ऐसे direction मैंने हमारे अधिकारियों को दिये ब्योरो रिपोर्ट TV1 इंडिया लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले